कि आज हम उर्दू के एक मुजाहिद जिन्होंने बहुत लंबी लड़ाई उर्दू के लिए लड़ी है, साबिक़ मेंबर पार्लियामेंट, कांग्रेस के एक सीनियर लीडर और चार ममालिक में हिंदुस्तान के सफ़ीर यानी एम्बेसडर रहे। दिल्ली की उर्दू एकेडमी जो हिंदुस्तान की सत्रह उर्दू एकेडमी में सबसे ज़्यादा फ़आल मानी जाती है, उसके बहुत ही कामयाब तरीन वाइस चेयरमैन मोहतरम MeemAfzal साहब के रूबरू हैं, जो एक उर्दू अख़बार के, मशहूर उर्दू अख़बार के मुदीर आला भी हैं। उर्दू की लड़ाइयाँ इन्होंने पार्लियामेंट में भी लड़ी हैं, दिल्ली में भी लड़ी हैं और सहाफ़त की सतह पर भी लड़ी हैं, उर्दू एकेडमी के प्लेटफॉर्म से भी लड़ी हैं। अफजल साहब, मैं MANUU की जानिब से आपका खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। और आपने आवाज़ हमेशा बुलंद की है पार्लियामेंट में भी, जिस तरह से आप लड़े हैं उर्दू के लिए, उर्दू अखबारात के इश्तहार के लिए, उर्दू को दूसरी ज़बान बनाने के लिए। आज उर्दू की सूरत हाल के मुतालिक स्कूल की सतह पर, कॉलेज की सतह पर और यूनिवर्सिटी की सतह पर आपको कैसा महसूस होता है, क्योंकि आप उर्दू बैकग्राउंड से तालीम याफ्ता हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि उर्दू का मुस्तकबिल हमने हमेशा ये महसूस किया कि ताबनाक होना चाहिए और उसके लिए कोशिश भी की।
जी।
जितनी जिसकी हैसियत होती है उतना वो काम करता है।
जी जी जी।
तो जो मेरी कैपेसिटी, जितनी मेरी हैसियत थी, मेरे दोस्तों की थी, हमने कोशिशें बहुत की, लेकिन आज इस उम्र में आकर
जी। हम्म।
मायूसी होती है। कुछ लोग ये कहते हैं उर्दू सारी दुनिया के अंदर फैल रही है।
जी हाँ।
मैं ये कहता हूँ सारी दुनिया में फैले, जंगल में मोर नाचा किसने देखा?
किसने देखा? जी जी।
आपके घर में फैली या नहीं फैली?
हाँ।
क्योंकि हमने उर्दू को जज्बाती तौर पर तो दिल पर ले लिया,
जी हाँ।
लेकिन अमली तौर पर हमने उर्दू के साथ जो करना चाहिए था वो हम नहीं कर पाए। उसमें कुछ जायज़ वजूहात भी हैं और कुछ नाजायज़ वजूहात भी हैं।
हम्म। जी जी।
जायज़ वजूह ये हो सकती है कि चूँकि उर्दू अब रोज़ी रोटी से जुड़ी हुई ज़बान नहीं है,
हाँ, सैंतालीस के बाद,
इसलिए सैंतालीस के बाद से आहिस्ता आहिस्ता वो और ज़्यादा रोज़ी रोटी से दूर होती जा रही है
जी जी जी।
और बहुत ही लिमिटेड दायरा रह गया है जहां आप उर्दू पढ़कर उसके हवाले से रोज़गार हासिल कर सकते हैं, बहुत कम रह गया है।
यकीनन यकीनन। हम्म हम्म।
और बेरोज़गारी का ख़तरा तो हर माँ बाप को, हर आदमी को होता है।
तो वो Urdu Medium School में पढ़ाने से बच्चों को घबराने लगे।
जी हाँ।
नतीजा ये हुआ कि आज उर्दू के जो स्कूल थे वो आहिस्ता आहिस्ता कम होते चले जा रहे हैं।
जी जी।
दिल्ली जैसी जगह पे काफ़ी स्कूल जो हैं वो बंद हो चुके हैं।
हम्म।
उत्तर प्रदेश इतना बड़ा सूबा देश का सबसे बड़ा, वहाँ उर्दू का एक भी Urdu Medium School नहीं है।
जी जी जी।
ज़ाहिर है ये तो होना ही था जब आप रोज़ी रोटी से नहीं जोड़ेंगे। इसीलिए उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान बनाने का हमने तहरीक दिल्ली में शुरू की थी।
जी, और बनवा भी लिया आपने।
और जिस ज़माने में मैं ख़ुद उर्दू अकेडमी का वाइस चेयरमैन, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मैंने कोशिश की, उस ज़माने में उर्दू वाले भी थे, सब लोग थे, और हमने एक मुश्तरका कोशिश की।
लेकिन आपकी कोशिशें भी थी।
और शीला दीक्षित साहिबा जो उस ज़माने में हमारी चीफ मिनिस्टर थी, उनका रवैया बहुत पॉजिटिव था।
जी।
इसी तरह बिहार के अंदर जो चीफ मिनिस्टर उस ज़माने में थे, उन्होंने पांच सूबों के अंदर उसको Second language बनाया था।
जी। Second official language. मिश्रा जी थे ग़ालिबन, जगन्नाथ मिश्रा जी।
हाँ, जगन्नाथ मिश्रा जी, उन्होंने बनाया। उसके बाद उर्दू दूसरी सरकारी ज़बान भी बनी। तो जहाँ जहाँ रोज़ी रोटी से जुड़ गई है ज़बान, वहाँ ब्यूरोक्रेसी का जो एक जानबदारी, वो उसके नतीजे में वो उर्दू रोज़ी रोटी से नहीं जुड़ पा रही है।
जी जी। हाँ।
दिल्ली में आज कई ओहदे ऐसे हैं जहाँ उर्दू वालों को तैनात होना चाहिए, वहाँ अपॉइंटमेंट ही नहीं होते हैं।
जी हाँ जी हाँ। असातिज़ा की आप बात कर रहे हैं, मुतरजिम की बात कर रहे हैं?
मुतरजिम, असातिज़ा और उसके अलावा जगह खाली हैं बहुत सी जगहों पर, यानी वहाँ उर्दू की ज़रूरत है, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स जो हैं उसको सपोर्ट नहीं करते हैं, पॉलिटिशियन कोई तवज्जो नहीं देते हैं।
हाँ जी। जी जी हाँ हाँ। हम्म। नहीं करते जी। जी जी। सड़कों के नाम, आप जब वाइस चेयरमैन बने थे तो आपने कहा कि मुझे बहुत कोफ्त होती है, तकलीफ़ होती है और सड़कों के नाम सारे उर्दू में गलत लिखे हैं, और आपने आठ महीने तक जी जी।
उर्दू वाला है तो वो बात कर लेते हैं, गलत लिखे हुए। और आपको पता है आठ महीने लगातार आप तो उसका हिस्सा रहे हैं कि उसको हर हर सड़क और उसकी परमिशन लेने में कितनी डिफ़िकल्टी हुई कि हम स्पेलिंग जो है वो जो गलत तलफ़्फ़ुज़ लिखा गया है, गलत स्पेलिंग लिखी गई है, हमने कहा हम उर्दू अकेडमी के ख़र्च पर इसको ठीक कराएंगे।
जी जी। हाँ। जी जी जी।
क्योंकि जो गैर ममालिक से लोग आते हैं, बाहर से लोग आते हैं, वो मजाक उड़ाते हैं कि दिल्ली जो एक कैपिटल है मुल्क का, दारुल खिलाफ़ा है, वहाँ पर उर्दू ज़बान दूसरी सरकारी ज़बान है, वहाँ पंजाबी में जो लिखा हुआ तो दुरुस्त लिखा हुआ, अंग्रेज़ी में दुरुस्त लिखा हुआ है, और उर्दू के अंदर जो है बहुत ख़राब लिखा हुआ है।
हम्म। जी जी। हाँ। सही। Sardar Patel road, Sardar Peter road था, Zakir Hussain road, Zakir Hussain road था, तो वो सब आपने उस पर शीला दीक्षित को रिपोर्ट दी थी।
जी जी। <laughs> तो वो सही कराया।
जी जी।
उसके अलावा उर्दू अकेडमी के ज़रिए सरकारों ने क्या शुरू कर दिया कि अगर उर्दू स्कूल है तो वहाँ पर बजाय इसके कि परमानेंट टीचर्स रखे जाएं, उन्होंने कहा उर्दू अकेडमी से कि आप हमको टेम्परेरी चार घंटे के लिए पढ़ाने के लिए टीचर दे दिए, उर्दू अकेडमी भी राज़ी हो गई, मेरे से पहले की बात है ये।
जी जी। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, सिलसिला बहुत पहले से नकवी साहब
तो अब पता लगा कि उनको इतनी कम तनख्वाह दे रहे हैं आप चार घंटे और काम उनसे पूरा लिया जा रहा।
पूरा लिए।
तो आपको याद होगा कितनी लड़ाई लड़ी जब जा कर के फिर तनख्वाहों में इजाफ़ा करवाया किसी तरह से।
जी जी। इजाफ़ा हुआ जी।
आज तो वो इजाफ़ा बहुत आगे तक बढ़ चुका है।
हाँ, अब तो तीस बत्तीस हज़ार रुपये महीना है माशाअल्लाह, काबिल कबूल अब है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
ये जो सर मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि लोग जो उर्दू के नारा लगाते हैं कि उर्दू में जो ख़त लिखिए, उर्दू में नेम प्लेट दफ्तर में और घर के बाहर लिखिए, उर्दू अखबार लीजिए, क्या उससे उर्दू ठीक हो जाएगी?
बिल्कुल नहीं होगी। ये सब ये ये सिर्फ जज् ये सिर्फ जज्बाती बातें हैं।
तो ये जो बा, बात यहीं तक क्यों मुतालबा किया जाता है?
हाँ। जज्बाती बात है कि आप अपने घर के बाहर उर्दू में लिखिए।
जी।
जब बाहर उर्दू पढ़ने वाले ही नहीं है तो आपका बोर्ड पढ़ेगा कौन?
जी जी।
सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ दे बात है, मैं चूँकि उर्दू का अखबार निकालता था, जो हमारा उर्दू का इंटेलेक्चुअल तबका है, दानिश्वर, वो उर्दू अखबार ख़रीद के नहीं पढ़ता।
जी। जी जी जी। लेकिन सर उनका एक इल्ज़ाम और भी है कि जो अंग्रेज़ी के अखबार में जो मवाद है, जो भरपूर मवाद है, उर्दू में वो तसल्ली नहीं हो पाती।
देखिए, ये बात आप बिल्कुल नहीं कह सकते। जो उर्दू में मवाद है वो अंग्रेज़ी में नहीं होता। मिसाल के तौर पर उर्दू कौन लोग पढ़ते हैं?
ज़ाहिर है उर्दू उर्दू यकीनन।
एक बड़ी तादाद उसमें मुसलमानों की है। मैं इसको मुसलमानों की ज़बान नहीं मानता, लेकिन मुसलमान हालात के तहत अब मुसलमान ही उर्दू ज़्यादा पढ़ते हैं।
हाँ हाँ। जी जी, बिल्कुल सच है।
मतलब 99 परसेंट बल्कि 95 परसेंट कहना चाहिए, 95 से 99 परसेंट तक उर्दू मुसलमान ही पढ़ते हैं।
जी जी।
मुसलमानों की ख़बरें और उनसे दिलचस्पी की ख़बरें उर्दू अखबार के अलावा कहाँ आती है मुझे बता दीजिए आप।
ये तो खैर सच है।
तो अगर आपको अपनी तहज़ीब ज़िंदा रखनी है, अगर आपको अपनी कम्युनिटी के बारे में मालूमात हासिल करनी है, तो आपको इंडियन एक्सप्रेस में तो नहीं मिलेगी, ये खबर आ जाएगी अगर कोई बहुत इंपॉर्टेंट खबर हुई तो।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कहा।
लेकिन कोई मजमून उर्दू के ताल्लुक से या उर्दू अखबारों के मिजाज के मुताबिक जो होना चाहिए, जो आपकी कम्युनिटी का मिजाज है, उसके मुताबिक तो सारा फीडबैक जो है वो अंग्रेज़ी।
उर्दू में जी।
लेकिन ये भी झूठ है कि वो उर्दू के अखबार वो तसल्ली नहीं करते।
हम्म।
आज हैदराबाद के अंदर कम से कम तीन अखबार आते हैं जो अंग्रेज़ी के मुकाबले पर आप उनको रख कर देख लीजिए, वो तमाम नेशनल इंटरनेशनल ख़बरें कवरेज करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसी तरह दिल्ली में करते हैं, इसी तरह लखनऊ के अंदर करते हैं।
बिल्कुल कर रहे हैं। हम्म।
और अब तो उर्दू के चार चार रंग रंग के अखबार यानी फोर कलर जो अखबार आते हैं वो आ गए हैं।
अखबार आ रहे हैं जी हाँ, बॉम्बे से, दिल्ली से, हैदराबाद से।
टेक्नोलॉजी आ गई है लेटेस्ट, उसके अंदर आपको तस्वीर, पहले एक तस्वीर छापने के लिए हमें कितनी परेशानी हुआ करती थी हम जानते हैं।
हम्म।
आज आप कंप्यूटर पर ज़रा सी देर में भेजिए और अगली, तो आज उर्दू अखबार कुछ, मैं सारे को बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर अखबार बहुत अप टू डेट हैं।
जी जी।
लेकिन ज़ाहिर है कि जो उसके पढ़ने वाले हैं उसका फीडबैक सिर्फ उर्दू में मिलता है। जो हमारा इंटेलेक्चुअल है वो अगर अपने उर्दू अखबार का मुकाबला दक्कन क्रॉनिकल से या हिंदुस्तान टाइम्स से या टाइम्स ऑफ India से करेगा तो गलत करेगा।
जी। हम्म हम्म।
आप इतना इश्तार तो दीजिए उसको, इश्तार देते नहीं, उर्दू वाले इश्तार देने के लिए तैयार ही नहीं होते हैं।
हाँ, इसीलिए माली हालत बहुत अच्छे नहीं है।
बिल्कुल हालात अच्छे नहीं हैं। और ये भी बदकिस्मती है हमारी कि उर्दू के दो बड़े अखबार दिल्ली से निकलते हैं, दोनों एक दोनों दो कंपनीज चलाती हैं, यानी उर्दू वाले जो बुनियादी तौर पर उर्दू वाले नहीं हैं वो उनको चला रहे हैं, क्योंकि उसका कमर्शियल एस्पेक्ट उन्होंने अपने हिंदी अखबार से जोड़ लिया है और वो कामयाब है।
जी जी। जी जी। हम्म जी जी। हाँ। और वो कामयाब भी हैं। जी।
उनको आप मजबूरन इश्तहार देते हैं उर्दू में। आज उर्दू अखबारों में आपको रेमंड का इश्तहार मिलेगा, आपको बड़े बड़े कंपनियों के इश्तहार मिल जाते हैं।
जी जी। हाँ
वो डायरेक्ट उर्दू में जो उर्दू वाला काम कर रहा है उसको वो इश्तहारात नहीं मिलते, ये बात सही है। तो उर्दू के अखबारात को, जैसे हैदराबाद को मैं ये मानता हूँ हमेशा कि वो इश्तहार और बम्बई, ये दो शहर ऐसे हैं जो इश्तहारों के मामले में कंजूसी नहीं करते हैं, यानी वो अपने उर्दू अखबारों को इश्तहार देते हैं।
जी। हाँ हाँ।
लेकिन आप दिल्ली चले जाइए, बहुत ही कंजूसी है यहाँ पर, यानी कोई उर्दू वाला उर्दू को अखबार में इश्तहार दिलवाना अपनी, वहाँ अगर इस बार अगर कोई किसी सियासी पार्टी का सियासी पार्टी के लीडर की सालगिरह है तो जेब से सियासी लोग उसमें इश्तहार खर्च कर देंगे पैसे, लेकिन उर्दू के फ़रोग़ को सामने रखते हुए इश्तहार दें और उसके ज़रिए अपने कारोबार को बढ़ाने की कोशिश करें तो ये तो नहीं होगा।
बहुत बुरा हाल है। जी जी। हाँ शान के ख़िलाफ़ है। हाँ। जी जी। हम्म।
दूसरी बात ये, एक आदमी अपने घर में हर ख़ानदान एक अखबार ज़रूर मंगा के पढ़े, इसके पीछे सिर्फ ये नहीं है कि उर्दू अखबार बिके, उसका मतलब ये है कि जब वो ज़्यादा उसकी तादाद बिकेगी तो लोग उसमें इश्तहार देना पसंद करेंगे, उसका बिज़नेस बढ़ेगा।
जी। यकीनन यकीनन यकीनन।
जब वो अखबार की तादाद ज़्यादा छपेगा तो उसको छापने की क्वालिटी बेहतर होती चली जाएगी, उसके पास पैसे आएंगे तो शायद वो अपनी तनख्वाहों में इजाफ़ा भी कर सकता है।
यकीनन यकीनन।
तो ये सब चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, लेकिन बुनियाद तो हमेशा इकोनॉमी रही है।
जी जी। एक अच्छा अफजल साहब, अखबार से हट कर अब स्कूल की तरफ अगर आते हैं जहाँ इब्तदाई तालीम होती है, आपका ताल्लुक़ यूपी से है और दिल्ली से भी है। दिल्ली और यूपी के जो स्कूल हैं Urdu मीडियम, दूसरी तरफ आप कर्नाटक में जाइए, तेलंगाना में जाइए और महाराष्ट्र में जाइए, वहाँ के स्कूल ज़्यादा खुद कफील हैं। स्टैंडर्ड भी उनका कहा जाता है कि यूपी और दिल्ली के स्कूलों से, Urdu Medium स्कूलों से बेहतर है। क्या आप इसमें यकीन रखते हैं?
उसका सबसे बड़ी वजह यह है कि दिल्ली के अंदर ज़्यादातर Urdu Medium स्कूलों में बहुत ही गरीब तबके का बच्चा जो है पढ़ने आ रहा है, जिसकी जेब में थोड़े भी पैसे हैं वो अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल में जाना पसंद करता है।
जी। हम्म। जी जी। हम्म
मैं दिल्ली के तीन बड़े स्कूल हैं जो दिल्ली एजुकेशन सोसाइटी चलाती है, उसमें वो स्कूल भी शामिल है जो दिल्ली का सबसे पुराना साढ़े तीन सौ साल पुराना स्कूल है, यानी अंग्रेज़ी हिंदी जहाँ से हमने तालीम हासिल की।
जी हाँ। जो जहाँ से आपने तालीम पाई है। जी, एंग्लो अरबिक स्कूल।
मैं उसके बोर्ड का मेंबर हूँ।
जी।
आपको हैरत होगी कि एंग्लो अरबिक साढ़े तीन सौ साल के अंदर पचानवे परसेंट उसकी सपोर्ट सरकार से, दिल्ली सरकार से मिलती है और पाँच परसेंट पैसा हमको खुद जमा करना पड़ता है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
एक साल में हम पाँच परसेंट पैसा जमा करने के लिए कितने पापड़ बेलते हैं, ये हमारे काम करने वाले जानते हैं और हम जानते हैं।
हम्म हम्म।
लिहाजा मजबूर होकर जब दिल्ली कॉलेज की बिल्डिंग खाली हुई और वो बिल्डिंग हमें मिल गई, तो वहाँ पर एक अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल शुरू किया दस साल पहले।
जी।
आपको हैरत होगी कि वही लोग जो अपने बच्चों के नाम पर एंग्लो अरबिक स्कूल के अंदर हज़ार दो हज़ार रुपये का चंदा देना पसंद नहीं करते, वो हज़ार दो हज़ार से ज़्यादा फ़ीस हर महीने अदा करके अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ाना पसंद करते हैं। तो दस साल पुराना स्कूल की माली हालत एंग्लो अरबिक साढ़े तीन सौ साल पुराने स्कूल से कहीं ज़्यादा मजबूत है।
जी जी। हम्म हम्म
बल्कि आपको मैं एक सीक्रेट बात कह रहा हूँ, सीक्रेट तो नहीं है, जाहिर है कि तो पब्लिक को बताना चाहिए कि कभी-कभी एंग्लो अरबिक के फंड्स कम होने की वजह से हमें एंग्लो अरबिक मॉडल स्कूल जो है इंग्लिश वाला, उससे पैसे उधार लेकर काम चलाना पड़ता है।
जी। इंग्लिश वाला, जी।
इसी तरह एक शफीक मेमोरियल स्कूल है जो बाड़ा हिंदू राव दिल्ली के बहुत ही पुराने एरिया में, उसके माली हालात भी अच्छे नहीं हैं, जबकि उसके चारों तरफ जो काम रहने वाले लोग हैं वो काफ़ी अच्छे खुशहाल लोगों का एक काफ़ी अच्छा इलाका है जहाँ पैसे की भी फरावानी है, लेकिन जज्बा नहीं।
जी, बहुत पुराना स्कूल है। जी। जी हाँ, खुशहाल हैं, हाँ, कसाबपुरा करीब है, वो लोग भी खुशहाल हैं। हाँ,
लेकिन अब जब से हम लोगों ने कुछ संभाला है, उसके अंदर याकूब कुरैशी साहब जो हमारे इलेक्शन कमिश्नर थे उनको भी मेंबर बनाया गया है, मैं हूँ उसके अंदर, शाहिद सिद्दीकी साहब हमारे जो साबिक़ मेंबर पार्लियामेंट हैं वो भी हमारे साथ हैं।
मतलब एलमनाइज आप लोग हैं उस स्कूल से।
तो अलमनाइज़ हैं, हम लोगों ने जब से उसमें शिरकत की है तो हम काफ़ी उसमें कोशिश कर रहे हैं।
जी।
हम सरकार से भी हमने पैसा लिया, अभी हाल ही में पिछले साल हमने तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपया जो है वो दिल्ली सरकार से लिया और अभी और पाइपलाइन में है तो स्कूल की बिल्डिंग पर, वरना अफसोस होता है, हम खुद उस इदारे में पढ़े हैं।
वाह। जी जी।
पहली बात तो ये कि पॉलिटिक्स इतनी होती है, हमने इदारों के अंदर पॉलिटिक्स, हमारा सीधा सबका स्टैंड बिल्कुल ये है कि भैया जिसको काम करना है वो रहे और जिसको पॉलिटिक्स करनी है हमें तो नहीं करनी, आप हमको सबसे पहले रुखसत कर दें।
हम्म। जी जी जी।
तो अब ये हो गया कि लोगों ने आ, हमारे रवैये को देखते हुए, चूँकि हम हमने ये नहीं कहा कि आप बाहर चले जाओ, हमने कहा कि हम बाहर चले जाएंगे,
हाँ। जी। हाँ नहीं <laughs> हम बाहर चले जाएंगे, तो ज़ाहिर है कि अलार्म था ये तो।
तो उसका ये उसका एक अच्छा असर पड़ा है और लोग अब उसमें दिलचस्पी ले रहे हैं।
हाँ।
तो इसमें बुनियादी बात जो है, मैं जो कहा कि इसके लिए हम पचास पचास परसेंट ज़िम्मेदार हैं।
बिल्कुल है।
अब मैं जब उर्दू एकेडमी का वाइस चेयरमैन था तो उस ज़माने में उर्दू एकेडमी का बजट पौने दो करोड़ था, जो बढ़ा करके दो करोड़ कर दिया था।
जी जी। शीला दीक्षित।
उस ज़माने में हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा बड़ा बजट दिल्ली की उर्दू अकेडमी का था।
जी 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 जी।
अब मुझे नहीं मालूम, शायद मैंने सुना हैदराबाद का, हाँ, और शायद पता नहीं हैदराबाद में है या नहीं है, मुझे आइडिया नहीं है कि कितना ज़्यादा है।
साढ़े ग्यारह करोड़ कर दिया अब आजकल। हाँ। नहीं है है वहाँ भी हाँ। लेकिन वहाँ मसाजिद को भी जोड़ दिया है।
हाँ, तो वो अलहदा चीज़ हो गई।
हाँ।
तो उसके अंदर सबसे जो इम्पोर्टेंट बात थी, मैं अपने उर्दू वालों से कहा करता था कि आप उर्दू एकेडमी पर रोज़ तनकीद करते हो, सरकार उसको साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए आज दे रही है।
जी जी। जी।
पूरी दिल्ली के उर्दू वाले मिलके क्या उर्दू के फ़रोग़ पर एक करोड़ रुपया खर्च करते हो तो मुझे बता दीजिए आप।
हम्म। नहीं करते।
आप एक करोड़ रुपया खर्च नहीं करेंगे, आप उर्दू के स्कूलों को चलाने के लिए कोई मदद नहीं करेंगे, और सरकार से ये उम्मीद करते हैं कि वो साढ़े ग्यारह करोड़ जो दिया है उसके अंदर भी हमको सवालात पूछने हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी। हाँ सही है सही। हाँ हाँ।
और उसके अंदर दोनों चीज़ें हैं, उसके अंदर दोनों चीज़ें हैं।
हाँ।
जो हमारे लोग काम करते हैं वो इदारों को चलाने में इदारों का जो बुनियादी मकसद है उसको नज़रअंदाज करके सियासत ज़्यादा करते हैं।
जी। ज़्यादा करते हैं जी। अच्छा अभी जो स्कूलों का हाल तो ये है, स्कूलों से निकल कर ही लोग यूनिवर्सिटी तक, कॉलेज तक जाते हैं। मैं अभी कल एक हफ़्ते से अलीगढ़ में था तो मुझे बहुत अच्छा लगा। अलीगढ़ बहुत आगे गामज़न है। एक हिंदुस्तान में एक और यूनिवर्सिटी भी तश्कील में अमल में आई है और काफ़ी उसको बीस साल होने जा रहे हैं। आप भी उसकी इब्तदाई दौर में आपने काफ़ी मदद की थी, मेरी मुराद है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से। उसके बाद अभी हाल ही में तीन साल पहले एक और यूनिवर्सिटी स्टेट लेवल की जो है अब्दुल हक यूनिवर्सिटी भी कायम हो गई है स्टेट की। तो ये यूनिवर्सिटीज़ जो उर्दू यूनिवर्सिटीज़ बन रही हैं, आप इनसे क्या उम्मीद रखते हैं?
देखिए, बड़ा दिलचस्प बात है।
जी।
आई के गुजराल साहब का बुनियादी आइडिया था उर्दू यूनिवर्सिटी बनाने का।
हम्म।
उस वक्त दिल्ली के हमारे कुछ दानिश्वरों ने एतराज़ किया कि उर्दू यूनिवर्सिटी बनाने का क्या फ़ायदा जब प्राइमरी स्कूल सतह पर उर्दू नहीं है तो।
जी।
और ये लेकर के जब गुजराल साहब के सामने गए तो उन्होंने एक जुमला बोला।
हम्म।
उन्होंने कहा, भाई मैं तो आप ही के लिए बना रहा था, अगर आप ये समझते हैं कि उर्दू यूनिवर्सिटी से भला नहीं होगा तो हम ये प्रोजेक्ट बंद कर देते हैं।
जी जी।
उस वक्त मैंने गुजराल साहब को संभाला, उनकी खुशामद की कि साहब ये तो इन्होंने कह दिया, इसका मतलब ये थोड़ी है।
हम्म।
उन्होंने कहा भाई जब लोग खुद अपनी फलाह और अपना फ़ायदा नहीं पहचान सकते तो मुझे क्या फ़ायदा उनका लिए काम करने का।
जी।
उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि यूनिवर्सिटी और बुनियादी तालीम जो अलग अलग हैं, जो मैं काम कर रहा हूँ वो ऑल इंडिया लेवल पे कर रहा हूँ और मैं एक बड़े काम कर रहा हूँ, नीचे से फीडबैक आएगा उनको उसका।
हाँ जबकि वो ख़ुद उर्दू के आशिक थे। जी जी।
तो वो जो आज उसका आप देखिए कि वो यूनिवर्सिटी, मैं ये तो नहीं कहता कि मेरा उसमें कोई बहुत बड़ा रोल था, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मैं भी उसके अंदर एक छोटा सा बुनियाद का पत्थर हूँ।
हाँ। हाँ आपने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि नहीं साहब यूनिवर्सिटी का अमल बनाना चाहिए।
हाँ, नहीं वैसे भी हमने उसको बनाते वक्त बड़ा उनकी मदद की।
जी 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 हाँ।
हाँ, ये बात ज़रूर थी कि उस ज़माने में एक बहुत बड़ा प्रेशर ये था कि हैदराबाद ना होकर के दिल्ली उसको बनाया जाए।
हाँ, ये बातें चल रही थी। जी जी जी।
लेकिन अल्टीमेटली गुजराल साहब ने इसके लिए मजबूत दलाइल पेश किए और बाकायदा उन्होंने कहा कि नहीं, हैदराबाद में मैं करना। मैं आज भी उनका, आज हमारे दरमियान में नहीं है, हमें अच्छे अल्फाज में उनको याद करना चाहिए कि गुजराल साहब की हद तक कोशिश और उनके उनके कमिटमेंट था कि उन्होंने, चूँकि वो गुजराल कमेटी की सिफारिशात जो उन्होंने नाफिज की थी, उसका एक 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 बहुत अहम पहलू ये भी था, उसमें उसी में भी शामिल था।
जी जी। हाँ। जी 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 उर्दू के हाँ। यूनिवर्सिटी का यूनिवर्सिटी क़याम उर्दू यूनिवर्सिटी का।
तो वो सारा कुछ तो नहीं कर पाए शायद, लेकिन जो कुछ उन्होंने किया उसको याद करना चाहिए।
हाँ हाँ।
तो ये यूनिवर्सिटीज़ जो कर रही हैं वो अपनी जगह पर है। और फिर मिसाल के तौर पर ये कंसेप्ट पहले क्लियर नहीं था कि भाई उर्दू की यूनिवर्सिटी में क्या ज़रिया तालीम उर्दू होगा, हालांकि वो नहीं था।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
बुनियादी बात ये थी कि उर्दू एज ए सब्जेक्ट हर क्लास में अगर पढ़ा रहे हैं तो उर्दू का कितना फ़्लो हो रहा है, तमाम लोग जो आ रहे हैं वो दूसरी तालीम भी हासिल कर रहे हैं और उसके साथ साथ उर्दू भी पढ़ रहे हैं।
जी जी हाँ जी जी।
तो ये तो एक अच्छा आइडिया है। मैं समझता हूँ कि इसको सभी यूनिवर्सिटीज़ को अपनाना चाहिए और ये मौका मिलना चाहिए कि उर्दू में कोई अगर तालीम हासिल करना चाहता है तो एज ए सब्जेक्ट वो पढ़ना चाहिए, उसको मिलना चाहिए।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया, करम नवाजिश, आपने बहुत कीमती वक्त दिया और अपने ख़यालात का इजहार किया और उर्दू के हवाले से ये जो आपकी इरशादात हैं यकीनन हमारे तलबा के लिए बड़े मुफीद साबित होंगे।
मैं आपके तलबा को एक पैगाम ज़रूर दूँगा और वो ये है कि चूँकि आपके जो ये तलबा हैं जो उर्दू में पढ़ रहे हैं, कि वो उर्दू को एक मिशन के तौर पर आगे लेके चलें और ज़िंदगी में ये तय करें कि जो नॉन उर्दू वाला है उसको कम से कम दस अल्फाज बहुत अच्छे
ज़रूर सर। जी। सिखाएं।
उर्दू के दस अल्फाज सिखा दे।
वाह, ये पैगाम है आपका इस जी हाँ।
सिर्फ दस अल्फाज, ज़्यादा की मैं बात ही नहीं करता। आप वो उनको सिखा दें और वो अल्फाज का इस्तेमाल उनसे करवाएं कि भाई आप बातचीत में इन अल्फाज का इस्तेमाल करें, जैसे गुजारिश, इसका कोई रिक्वेस्ट और ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं अपनी जगह पर, लेकिन जो गुजारिश का जो बात है
हम्म हम्म। जी जी जी। हाँ। जो बात इसमें है वो कहीं नहीं है। हाँ, यकीनन
तो ये ये सब चीज़ें अगर आप उनको उन तक पहुंचा दें।
आपका पैगाम यकीनन यकीनी तौर पर हम तलबा तक पहुंचाएंगे। बहुत शुक्रिया।